तो स्वागत है आप सभी का देव कंपटीशन ऑनलाइन क्लासेज में। सभी छात्र छात्राओं का हार्दिक अभिनंदन। आज फिर लौटे हैं अपन कल्चर की प्रश्नोत्तरी की क्लास लेने के लिए। तो आज राजस्थान की लोक देवियों के बारे में अपन चर्चा करेंगे कि राजस्थान की कौन सी लोक देवी का मंदिर कहाँ है, कौन सी लोक देवी कहाँ पूजाई जाती है। तो मैं बिल्कुल आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ बीस प्रश्नों की प्रश्नोत्तरी। तो उन बीस प्रश्नों के बारे में लोक देवों की बारे में अपन चर्चा करेंगे। तो पहला जो प्रश्न है अपना बोर्ड पर वह है, पहला प्रश्न अपना सामने लिखा हुआ है कि राजस्थान की एकमात्र लोक देवी जिसकी पीठ की पूजा की जाती है। तो राजस्थान की एकमात्र लोक देवी कौन सी है जिसकी पीठ की पूजा करते हैं? एकमात्र लोक देवी जिसकी पीठ की पूजा की जाती है, कहने का मतलब पीठ की ही पूजा की जाती है, पीठ का ही श्रृंगार किया जाता है। तो ऑप्शन में है अपने पास बाण माता, शीतला माता, अर्बुदा देवी और ब्राह्मणी माता। मित्रों इसका सही आंसर है ब्राह्मणी माता। ब्राह्मणी माता राजस्थान की एकमात्र ऐसी लोक देवी है जिसकी पीठ की पूजा की जाती है। तो इसका सही ऑप्शन है ब्राह्मणी माता। ध्यान दे, ब्राह्मणी माता जो है इसका मंदिर राजस्थान में बारां जिले के सोरसन कस्बे में है और ये राजस्थान की एकमात्र ऐसी लोक देवी है जिसके अग्रभाग की पूजा न होकर पश्च भाग की पूजा की जाती है। तो राजस्थान की एकमात्र लोक देवी अर्थात जिसकी पीठ की ही पूजा की जाती है तथा पीठ का ही श्रृंगार किया जाता है। तो बिल्कुल इसका सही आंसर है ब्रह्माणी माता सोरसान बारह। अगला प्रश्न है अपना, अगले प्रश्न के बारे में चर्चा करते हैं। अगला प्रश्न निकल करके आता है कि पुष्करणा ब्राह्मणों की कुलदेवी है। पुष्करणा ब्राह्मणों की कुलदेवी कौन है? ऑप्शन में धनोप माता, शीतला माता, इडाना माता, सारिका माता। मित्रों इसका सही आंसर है सारिका माता, यानी कि पुष्करणा ब्राह्मणों की जो कुलदेवी है वो सारिका माता है। अगला प्रश्न है, जयपुर में शीला देवी के मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो जयपुर में जो शीला माता है, शीला माता के मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया है? देखो यहाँ पर ऑप्शन में अपने पास भारमल, मानसिंह प्रथम, सवाई जय सिंह और सवाई प्रताप सिंह। तो मित्रों शीला माता के जो मंदिर का निर्माण करवाया गया है वो करवाया गया है मान सिंह प्रथम के द्वारा। इसके द्वारा? मान सिंह प्रथम के द्वारा। ध्यान दे, जयपुर में शीला माता की मूर्ति को मान सिंह प्रथम ही लेकर के आया था और फिर यहाँ पर आमेर दुर्ग के जलेब चौक में इस देवी की मूर्ति की स्थापना करवाई थी मान सिंह प्रथम ने ही, और मंदिर का निर्माण भी इसी ने करवाया था। मैं आप लोगों को बता दूं मित्रों की मान सिंह प्रथम शीला देवी की इस मूर्ति को बंगाल के पूर्वी भाग से राजा केदार से लेकर के आए थे और वहां से लाने के बाद आमेर दुर्ग के जलेब चौक में शीला देवी की मूर्ति की स्थापना करवाई थी और मंदिर का निर्माण भी मानसिंह प्रथम ने ही करवाया था। तो इसका बिल्कुल सही आंसर है कि जयपुर में शीला देवी के मंदिर का निर्माण करता है वह है मानसिंह प्रथम। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, मतलब कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? पहले ऑप्शन में कालिका माता चित्तौड़गढ़, जीर्ण माता जालौर, केला देवी करौली और जमवाई माता जयपुर। तो मित्रों इसमें कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है, मतलब कहने का मतलब असुमेलित है। यदि काली की माता की बात करें तो काली माता, कालिका माता का जो प्रमुख मंदिर है वो बिल्कुल चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है, चित्तौड़ दुर्ग में स्थित है। और जीर्ण माता, यहाँ पर ये ऑप्शन इसमें सुमेलित नहीं है, क्योंकि जीर्ण माता का जो प्रमुख मंदिर है राजस्थान में वो रेवासा सीकर में है, यानी कि जीर्ण माता रेवासा सीकर में पूजाती है, ना कि जालोर में। तो इसका जो सुमेलित मतलब असुमेलित आंसर जो है वो है जीर्ण माता जालोर, यानी कि जीर्ण माता का प्रमुख मंदिर तो सीकर जिले के रेवासा कस्बे में है और केला देवी बिल्कुल करौली में, जमवाई माता जयपुर में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से शीला माता के संबंध में असत्य कथन है। असत्य कथन कौन सा है? बिल्कुल पहला, अब अपन को असत्य कथन का चुनाव करना है कि निम्नलिखित में शीला माता के संबंध में असत्य कथन कौन सा है। पहला ऑप्शन है अपने पास कि इनका प्रमुख मंदिर आमेर दुर्ग में स्थित है, ये भी बिल्कुल कंफर्म है, बिल्कुल सही है, यह सत्य कथन है। यह कछवाहा वंश की आराध्य देवी है, ये भी बिल्कुल सही है। और इनकी मूर्ति मिर्जा राजा जय सिंह पूर्वी बंगाल से लेकर के आए थे। मित्रों ये असत्य कथन है, इनका ये कथन सत्य नहीं है। इनकी मूर्ति मिर्जा राजा जय सिंह नहीं, मैंने अभी बताया था आपको कि शीला माता की मूर्ति को राजा मान सिंह प्रथम बंगाल के पूर्वी भाग से राजा केदार से लेकर के आया था। तो यहां पर पूर्वी बंगाल से कौन लेकर के आए? मान सिंह प्रथम लेकर के आया है। तो ये बिल्कुल असत्य कथन है, क्योंकि यहां पर मान सिंह होना चाहिए था। तो बिल्कुल इसका सही आंसर है सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यानी का कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इधर राजवंश दिया हुआ है, उधर कुलदेवी दी हुई है। तो मित्रों राठौड़, बिल्कुल राठौड़ से संबंधित नागणेची माता है। सिसोदिया, सिसोदिया से संबंधित भी बिल्कुल बाण माता है उदयपुर में। कछवाहा, कछवाहा वंश की बिल्कुल शीला देवी है। और चौहान यानी का शाकंभरी माता। मित्रों इसमें से चारों ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सुमेलित हैं, चारों के चारों ही। यहाँ प्रश्न में कोई ना कोई मिस्टेक हुई है, इसलिए इसके तो चारों ऑप्शन ही बिल्कुल सुमेलित हैं, क्योंकि राठौड़, राठौड़ों की नागणेची माता है, बिल्कुल सही है। सिसोदिया ये बिल्कुल बाण माता, सिसोदिया वंश की आराध्य देवी कुलदेवी जो बाण माता है। कछवा वंश की जो आराध्य देवी वो बिल्कुल शीला देवी है। और चौहान वंश की शाकंभरी माता है। देखो वैसे तो राजस्थान में बहुत सारे चौहान हुए हैं, लेकिन शाकंभरी माता मैं आप लोगों को बता दूं, जैसे जीर्ण माता है तो जीर्ण माता शाकंभरी अजमेर के चौहानों की कुलदेवी है। तो इस तरह से बिल्कुल चारों ही ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही है, कोई भी जोड़ा इसमें मतलब ऐसा कोई जोड़ा नहीं है जो सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, शीतला माता का मेला कहां भरता है? यानी कि राजस्थान में शीतला माता का मेला कहां पर भरता है? ठीक है, देखते हैं। पहले ऑप्शन में है बिलाड़ा, चाकसू, मोती डूंगरी, जमुआ, रामगढ़। तो मित्रों इसका सही आंसर है चाकसू जयपुर। यानी कि शीतला माता का जो मेला भरता है वो चाकसू जयपुर में भरता है। ठीक है, अगला प्रश्न है।
काले पत्थर की महिषासुर मर्दिनी की प्रतिमा किस मंदिर में स्थापित है? तो काले पत्थर के जो महिषासुर मंदिर, महिषासुर मर्दिनी की जो प्रतिमा है, वो किस मंदिर में स्थापित है? काले सुर की महिषासुर मर्दिनी की प्रतिमा। मित्रों, ऑप्शन में है अपने पास आवड़ माता, रानी सती माता, स्वांगिया माता और सच्चिया माता। तो इसका सही आंसर है सच्चियाई माता। यानी का ये काले पत्थर की मूर्ति है महिषासुर मर्दिनी की प्रतिमा, बिल्कुल सच्चिया माता के मंदिर में स्थित है। अगला प्रश्न है, सकराई माता का मंदिर किस ज़िले में स्थित है? यानी का सकराई माता ऑप्शन में है चूरू, सीकर, झुंझुनू और हनुमानगढ़। तो सकराई माता का जो मंदिर है राजस्थान में, वो कहाँ स्थित है? मित्रों, सकराई माता का प्रमुख जो मंदिर है राजस्थान में, वो झुंझुनू ज़िले में स्थित है। कौन से ज़िले में स्थित है? झुंझुनू में। तो इसका बिल्कुल सही आंसर है झुंझुनू। अगला प्रश्न है, राजस्थान की वह लोक देवी जिसके दस सिर व चौवन हाथ हैं। ऑप्शन में है सुंधा माता, जालोर, शीतला माता, साक्षु जयपुर, सुगाली माता और लटियाल माता। तो मित्रों, बिल्कुल चार ऑप्शन अपने पास दिए हुए हैं कि राजस्थान की वह लोक देवी जिसके दस सिर व चौवन हाथ हैं। तो इसका बिल्कुल सही आंसर है, वह है सुगाली माता पाली। यानी का इस देवी को दस सिर और चौवन हाथ वाली लोक देवी भी कहा जाता है। तो बिल्कुल सही आंसर है सुगाली माता पाली। अगला प्रश्न है, भदाना माता का मंदिर कहाँ बना हुआ है? राजस्थान में भदाना माता का मंदिर कहाँ बना हुआ है? ऑप्शन में है नागौर, कोटा, भीलवाड़ा, झालावाड़। मित्रों, राजस्थान में जो भदाना माता का जो प्रसिद्ध मंदिर है वो कोटा ज़िले के भदाना गाँव में स्थित है। और ऐसा कहते हैं कि यहाँ पर आ, मतलब जो ऐसे असाध्य रोगे होते हैं, असाध्य रोगे होते हैं, असाध्य रोगी जो मतलब लकवाग्रस्त हो जाता है या फिर कोई मूट के चक्कर में आ जाता है, ऐसा भी कहा जाता है। तो भदाना माता का मंदिर कोटा ज़िले में इस इन चीजों के लिए फ़ेमस है। तो भदाना मंदिर का जो प्रमुख, सॉरी, भदाना माता का जो प्रमुख मंदिर है राजस्थान में, वो कोटा ज़िले के भदाना गाँव में स्थित है। अगला प्रश्न है, सावन भादो नामक कड़ाई किस मंदिर में स्थित है? जीर्ण माता मंदिर सीकर, केला देवी मंदिर करौली, करणी माता मंदिर बीकानेर और शीला देवी मंदिर जयपुर। तो मित्रों, इसका सही आंसर है करणी माता मंदिर बीकानेर। यानी का सावन भादो नामक कड़ाऊ जो रखे हुए हैं वो करणी माता के मंदिर में रखे हुए हैं, देशनोक बीकानेर में रखे हुए हैं। अगला प्रश्न है, राठौड़ों की कुलदेवी नागणेची माता की मूर्ति नगाना गाँव जोधपुर में किस शासक के समय स्थापित करवाई गई थी? मित्रों, बहुत ही शानदार प्रश्न पूछा गया है कि राठौड़ों की कुलदेवी है नागणेची माता, इसकी मूर्ति नगाना गाँव जोधपुर में किस शासक के समय स्थापित करवाई गई थी? तो ऑप्शन में है अपने पास राव मालदेव, राव दूहड़, राव जोधा और राव चंद्रसेन। जिस समय नागणेची माता की मूर्ति को नगाना गाँव में स्थापित करवाया गया था उस समय शासक थे राव दूहड़। तो ध्यान दे, राव दूहड़ के शासनकाल में ही यहाँ पर नगाना गाँव में नागणेची माता की मूर्ति की स्थापना करवाई गई थी। तो बिल्कुल सही आंसर है राव दूहड़। अगला प्रश्न है।
बिल्कुल। खंडेल वालों की कुलदेवी किसे माना जाता है? खंडेल वालों की कुलदेवी, मित्रों ऑप्शन में है केला देवी, आशापुरी माता, सकराई माता और आई माता। तो खंडेल वालों की जो कुलदेवी है वह सकराई माता है झुंझुनू, यानी कि सकराई माता को खंडेल वालों की कुलदेवी कहा जाता है। तो बिल्कुल इसका सही आंसर है सकराई माता, यानी कि किनकी कुलदेवी है? खंडेल वालों की कुलदेवी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए लोक देवों में, यानी का ये कहना चाह रहा है कि किस मतलब सुमेलित कीजिए, ए में कौन सा ऑप्शन है, बी में कौन सा है, सी में कौन सा है और डी में कौन सा है। तो बिल्कुल यहाँ पर है अपने पास ए ऑप्शन में है आवड़ माता चित्तौड़गढ़, बी में है घेवर माता जैसलमेर और सी में है बाण माता जयपुर और डी में है ज्वाला माता राजसमंद। यानी का पंद्रहवा जो प्रश्न अपना पूछा गया है, बिल्कुल सुमेलित करना है कि ए में कौन सा नंबर आएगा, टू बी में कौन सा होगा, सी में कौन सा होगा और डी में कौन सा होगा। तो मित्रों सबसे पहले बात करते हैं बिल्कुल आवड़ माता की, यानी का पंद्रहवा जो प्रश्न है अपना, पंद्रहवें प्रश्न में ध्यान दें, इसका मैं आप लोगों को बता, आवड़ माता, आवड़ माता ये मिलेगा बिल्कुल टू से, बी वाला ए वाला जो आंसर है यानी का ए ऑप्शन में है आवड़ माता का जो प्रमुख मंदिर है वो ए ऑप्शन में है टू, यानी का आवड़ माता का प्रमुख मंदिर जैसलमेर जिले में स्थित है। ठीक है, बाण माता का जो प्रमुख मंदिर है बिल्कुल वो चित्तौड़गढ़ में स्थित है, बाण माता उदयपुर चित्तौड़ में। ठीक है, और सी ऑप्शन में ये मिल चुका है अपना। और घेवर माता, घेवर माता का जो प्रमुख मंदिर है बिल्कुल राजसमंद है, राजसमंद बाण माता। और अपने पास बची है ज्वाला माता, ज्वाला माता का प्रमुख मंदिर है जयपुर में। तो मिलाइए, ए किससे मिलेगा? बिल्कुल टू से, बी किससे मिलेगा? फोर से, बिल्कुल, और सी किससे मिलेगा? वन से, और डी किससे मिलेगा? फोर से। यानी कि इसका सही आंसर है अपने पास आवड़ माता, इसमें उदयपुर ऑप्शन में दिया हुआ नहीं है, तो इसका सही आंसर होगा ए में टू, बिल्कुल ए में टू, बी में फोर, बी में बिल्कुल फोर आ रहा है, सी में वन डी, सी में वन डी आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, और डी में थ्री, और डी में थ्री बिल्कुल सही आंसर है, इसका सही आंसर होगा बी, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही आंसर मिला है। आवड़ माता जैसलमेर, घेवर माता राजसमंद, बाण माता और बाण माता चित्तौड़गढ़ और ज्वाला माता जयपुर, बिल्कुल यही आंसर इसका राइट होगा। अगला प्रश्न है, क्षेमकरी माता का मंदिर स्थित है, यानी का क्षेमकरी माता का मंदिर राजस्थान में कहाँ स्थित है? ऑप्शन अपने पास दिए हुए हैं आजपुर, सांभर, फलौदी और भीनमाल। मित्रों क्षेमकरी माता का जो मंदिर है राजस्थान में वो भीनमाल कस्बे में स्थित है, यानी का जालोर जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है।
कि लोक देवियों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन में अपने पास की यादव वंश की कुलदेवी केला देवी है, जिलानी माता का मंदिर भरतपुर में स्थित है, जीण माता के गीत को कनफटे जोगी डमरू और सारंगी पर गाते हैं, कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो बिल्कुल सही उत्तर का चयन करना है कूट की सहायता से। ए ओ, बिल्कुल ए ऑप्शन में ए व बी, बी ऑप्शन में बी व सी, सी ऑप्शन में ए व सी। तो मित्रों बिल्कुल बात करते हैं कि यादव वंश की कुलदेवी केला देवी है, बिल्कुल सही है। आ, केला देवी जो है करौली में, वो बिल्कुल यादव वंश की कुलदेवी है। दूसरे ऑप्शन में कि जिलानी माता का मंदिर भरतपुर में स्थित है। मित्रों यहाँ ऑप्शन ये गलत है, जिलानी माता का जो मंदिर है राजस्थान में वो तो बहरोड अलवर में स्थित है, तो बिल्कुल ये ऑप्शन इसमें राइट नहीं होगा। और जीर्ण माता के गीत को कनफटे जोगी डमरू व सारंगी पर गाते हैं, ये भी बिल्कुल सही बात है कि जीर्ण माता के जो गीत है उसको कनफटे जोगी डमरू व सारंगी पर गाते हैं। तो इसका सही जो आंसर है वो है ए व सी, यानी कि बिल्कुल यादव राजवंश की जो कुलदेवी है वो केला देवी है और जीर्ण माता के गीत को कनफटे जोगी डमरू व सारंगी पर गाते हैं, यह भी बिल्कुल सही है। लेकिन बी वाला जो ऑप्शन है कि जिलानी माता का मंदिर भरतपुर में है, यह गलत है। जिलानी माता का जो मंदिर है वो बहरोड अलवर में स्थित है। अगला प्रश्न है, शीतला माता का पुजारी कौन होता है? यानी का शीतला माता का पुजारी कौन होता है? सांखला राजपूत, कुम्हार, गौड़, कछवाहा, राजपूत। तो मित्रों ध्यान दे, शीतला माता के मंदिर का पुजारी जो होता है वो कुम्हार जाति का होता है। इनका इसका सही आंसर है कुम्हार। अगला प्रश्न है, सेकंड लास्ट प्रश्न अपना, थार की वैष्णो देवी के नाम से प्रसिद्ध देवी है। तो थार की वैष्णो देवी किसे कहा जाता है? थार मतलब मरुस्थल की वैष्णो देवी, रेगिस्तान की वैष्णो देवी, अंबिका माता, विरात्रा माता, तनोट माता और नागणेची माता। तो बिल्कुल सही इसका आंसर है कि थार की जो वैष्णो देवी के नाम से प्रसिद्ध है वह है तनोट माता जैसलमेर, और बिल्कुल तनोट माता को सैनिकों की देवी भी कहा जाता है। अंतिम प्रश्न है अपना, अंतिम प्रश्न है मित्रों, अंतिम प्रश्न के बारे में बिल्कुल अपन चर्चा करेंगे। बीसवें नंबर का जो प्रश्न है कि लोक देवियों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बड़ली माता का मंदिर चित्तौड़ में स्थित है, रानी सती शाकंभरी के चौहान वंश की कुलदेवी है, स्वांगिया माता का मंदिर बीकानेर में स्थित है और सुगाली माता की मूर्ति वर्तमान में अजमेर संग्रहालय में स्थित है। मित्रों मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पर जो ऑप्शन में दिया हुआ है कि बड़ली माता का मंदिर चित्तौड़ में स्थित है, रानी सती शाकंभरी के चौहान वंश की कुलदेवी है, स्वांगिया माता का मंदिर बीकानेर में स्थित है और सुगाली माता की मूर्ति वर्तमान में अजमेर संग्रहालय में स्थित है। तो बिल्कुल इनके बारे में अपन चर्चा करेंगे कि कौन कौन से ऑप्शन इसमें राइट है। देखिए, बड़ली माता का मंदिर चित्तौड़गढ़ में स्थित है, ये गलत है, बिल्कुल बड़ली माता का मंदिर चित्तौड़ में नहीं है। बी ऑप्शन में है अपने पास की रानी सती शाकंभरी के चौहान वंश की कुलदेवी है। मित्रों अगर देखा जाए तो ऑप्शन में तो ये भी गलत है। स्वांगिया माता का मंदिर बीकानेर में स्थित है, ये भी गलत है क्योंकि स्वांगिया माता तो जैसलमेर में है और सुगाली माता की मूर्ति वर्तमान में अजमेर संग्रहालय में स्थित है। तो एक तो ये ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही है, यानी कि डी वाला ऑप्शन।
सी और डी स्वांग्या माता का मंदिर इसमें है नहीं। रानी सती शाकंभरी के चौहान वंश की कुलदेवी है। नहीं मित्रों, रानी सती तो अग्रवाल जाति की कुलदेवी है और बड़ली माता का मंदिर चित्तौड़ में है, यह भी इसमें गलत है। तो यहाँ पर ऑप्शन में भी थोड़ी मिसप्रिंट हुई है। ठीक है मित्रों, आज की क्लास को यहीं पर विराम देते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, कल फिर मिलेंगे बिल्कुल नई आशा के साथ, नई उम्मीद के साथ, नई किरण के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.